दोस्तों, आज हम lahsun ke fayde के बारे में बात करेंगे। लहसुन के क्या क्या फ़ायदे हैं और इसे कैसे और कितनी मात्रा में ले सकते हैं, आइए जानते हैं। लहसुन हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करता है, जो आज के दौर में सभी के लिए ज़रूरी है। कम उम्र के लोगों में भी कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की समस्या देखने को मिल रही है, जिसके कारण हार्ट अटैक और स्ट्रोक का खतरा रहता है। साथ ही इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स दिल के लिए फ़ायदेमंद माने जाते हैं। जिन पुरुषों में इनफर्टिलिटी कम होती है, उनके लिए लहसुन रामबाण है। लहसुन खाने से पुरुषों की सेक्स ड्राइव बढ़ती है और इनफर्टिलिटी का खतरा भी कम होता है। लहसुन में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, जिससे सूजन कम करने में मदद मिलती है। इसे खाने से आर्थराइटिस जैसी बीमारियों की वजह से होने सूजन को कम करने में मदद मिलती है। इससे दर्द से आराम मिलता है और आर्थराइटिस के लक्षणों से आराम मिलता है। लहसुन में एलिसिन पाया जाता है, जो ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में मदद करता है। इसलिए हाई बीपी के मरीजों के लिए लहसुन खाना काफ़ी फायदेमंद हो सकता है। इससे दिल से जुड़ी बीमारियों को कम करने में काफ़ी मदद मिलती है। लहसुन में एंटी माइक्रोबियल गुण पाए जाते हैं, जो सर्दी जुकाम से राहत दिलाते हैं। मानसून या बदलते मौसम में अक्सर सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है। ऐसे में लहसुन में मौजूद विटामिन सी और बी सिक्स इम्यूनिटी मजबूत बनाते हैं, जिससे खांसी जुकाम से आराम मिलता है। एक्ने त्वचा के पोज में बैक्टीरिया जमा होने की वजह से होते हैं। ऐसे में लहसुन में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण एक्ने होने से रोकते हैं और अगर हो गए हैं तो उन्हें जल्दी ठीक करने में भी मदद करते हैं। अब जान लें कि कैसे खाएं लहसुन। लहसुन की गंध और स्वाद दोनों ही बहुत तेज होते हैं, इसलिए इसे खाना सबके बस की बात नहीं होती। इसलिए इसे खाने की शुरुआत आधे लहसुन से करें और धीरे धीरे एक लहसुन की कली खाना शुरू करें। इसे आप टुकड़ों में काटकर भी खा सकते हैं, जिससे इसे खाने में आसानी होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम ऐसे ही healthy video आपके लिए लाते रहते हैं। Thank.